नमस्कार आप देख रहे हैं लोकल खबरे लोकल खबरे में आप सभी का स्वागत है उत्ते प्रदेश के मेन पुरिस से राम किशर वर्मा की खास खबर पर आईए एक नज़र डालते हैं करहल में जेन समवाज ने तक्तिया लेकर मिकाला जुलूस SDM को सौपा ग्यापन सबसे आगे नजर आती हैं ऐसा ही वाक्या जनपत मेन पुरि के कस्बा करहल में देखने को मिला जहां दिगंबर जयन नेमिनात जिनाले के समानतर गठित की गई श्रीमा पदमावती चेरिटिवल टरस्ट के गठन पर जैन समुझाए कि बड़ी संख्या में लोगों ने नगर में विरोध जुलूस निकाला जुलूस में पूर्सो नहीं नहीं अपितु महिनाओ बच्चे भी शामिल होते दिखें जो हमसे टकराएगा चूर चूर हो जाएगा एक नारे लिकी तक्तियों ने लोगों का खासा ध्यान आकरशित किया बड़ी संख्या में तहसिल मुख्याले पर जुलूस का खुजूम देख SDM करहल ने खासी नाराजगी दिखाई 1224 लागू होने पर बिना पर्मिशन के जुलूस निकालने पर आयोजगों को खूब खरी खोटी सुनाई और माइक से तपकाल जुलूस खत्म कर घर लोड़ जाने के कड़ी निर्देश दिये अंतमेशिष्ट के पाँच लोगों वे उपजिला धिकारी रतन वर्मा को नैमिनाथ जिनाने समिती की ओर से ग्यापन सो बागया जिसमें फर्जिय ट्रस्ट को निर्स्ट करने वो दोसियों के खिलाब कारवाई की मांग की गई बरहल करहल में मंदिर के समर्थन में निकला लगया जुलूस चर्चा का विशेव बना हुआ है जलूस निकला है क्या है आपका पूरा ममला? एक बेदी स्तापेता उसके अंगर माता बदमावधी माता जारुनी की तो उसमें कुछ समाज के जो बहारी लोग हैं तो उन्होंने उसकर लोकल ट्रस्ट बनाके उसको अपना बनाने की पोसिस कर रहे हैं और उनको मातारानी को मनला अपने पच्च में करना चाहरा है लेकि जब के वो परसर पूरा एक ही है तो आप लोगन जलूस क्यों निकला तर्की? के बल इस परपस मेरा जलूस निकानने का परपस के बल इतना था जो नवना जो ट्रस्ट वाया उसके उपर रोग लगाई जा सको है दील कैंसल की जा सको है